हाई दोस्तों मैं हूँ सिराजर अप्रोल स्वागत है मेरे चैनल सिराचे सुरसन में सब्सक्राइब करने बारे है जो आप कंपिटिंग यूजिंग पाइथन विग 9 का प्रोग्रामिग एसामेंट 3 तो चैनल इदस्टों शुरू करते हैं देखते क्या दिया हुआ है विग 9 प्रोग्रामिंग एसामेंट 3 क्या है टेक एंटेजर एंज इनपूट प्रेंट आल नंबर का जो इंडेक्स है हो हम लोगो को प्रिंट करवाना है इंपूट 1, double, two, three, four, five तो इसका इंडेक्स यहापर प्रिंट है one, zero, then second two का इंडेक्स है one, third two का इंडेक्स है two, then three त्रीके इंडेक्स है three, four का four, five का five explanation यहापर दिया हुआ है given an integer one, double two, three, four, five and its index is zero therefore one, zero, second and third number is two and its index is one, two, therefore two, one, two and so on इसका बाद जो programming है वो programming हम पहले से लिखके रखे है पहले हम लोग क्या किये एक इंडेजर टाइप का नंबर इंपूट लिए then index नहीं का एक डिख लिए then a four loop for i in string n then index of i is equal to a blank list then for j in range range में हम लोग क्या किये length of string of n if i equal to string of n j then क्या होगा index of i plus is equal to j means index of i is equal to index of i plus j then for k in index print करेगा क्या k comma astri index then within third bracket k comma double question open close then panth is close इसका बाद हम लोग क्या करेंगे compile and run पे click करके check करेंगे जो public test cases दिया हो रहता है आपको हम लोग का pass किया है की नहीं चले देख लेते हैं देखें जो public test cases है वह भी हम लोग का pass कर चुका है अब हम लोग क्या करेंगे देखें जो प्राइबेट टेस्क्रेस है टेस्क्रेस है टेस्क्रेस 1 2 3 & 4 वह भी हम लोग का पास कर चुका है तो यह जो programming है यह programming 100% correct है यह अगर आप लोग करेंगे तो आप लोग को फुल मंक्स मिल जाएगा चले दिस्तों आज के लिए बस इतना ही फिर में तेक नाय वीडियो लेकर अगर मेरा वीडियो अच्छे लगा तो प्लीज लाइक कमेंट सेयर और सब्सक्राइब जाएब लेकर अगरा, जाएब लेकर अगरा घ्याचर वीडियो अप्लीज लगति है तो प्लीज में तेक लिएना प्लीज लेकर टुरे लेकर लिएकर लाइब